Hello my dear friend, नमस्कार and welcome back once again on your YouTube channel Just Knowledge. तो हम लोग UPTET WRITTEN EXAM के अकॉर्डिंग अपनी स्टडी कर रहे थे, जिसमें हम लोगों ने सूचना और तकनीकी को अभी तक कवर कर लिया था। सूचना तकनीकी के बाद में हम लोगों ने जीएस सेक्शन स्टार्ट किया था और जीएस सेक्शन में हमने सबसे पहले कवर किया पृथ्वी की संरचना, यानी कि अर्थ इंटीरियर के बारे में हम लोगों ने जाना था इसके पहले वीडियो में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे नदियों के बारे में। बेसिकली उसमें एक छोटा सा टॉपिक दिया गया है, नदियाँ और पर्वत। तो इस वीडियो में हम लोग नदियों के बारे में जानेंगे, उसके बाद में नेक्स्ट हम पर्वत के बारे में जानेंगे, फिर हम लोग महाद्वीप, महासागर, जीव, इस तरह से धीरे धीरे करते हुए हम इसको कवर करेंगे। हालाँकि ज्योग्राफी का एक टॉपिक है आपदा प्रबंधन, जो कि लास्ट में दिया गया है, उसको भी हम लोग कवर करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग ज्योग्राफी कवर करेंगे, उसके बाद में हम लोग हिस्ट्री कवर करेंगे, क्योंकि हिस्ट्री का छोटा सा टॉपिक दिया गया है स्वतंत्रता संग्राम, उसके अलावा हमारे समाज सुधारक, तो उसको भी हम लोग कवर कर लेंगे। तो फिलहाल आइए आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे नदियों के बारे में। देखिए, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करना ना भूलिएगा, क्योंकि लाइक करने से ही पता चलता है कि वीडियो आपको पसंद आ रही है या नहीं पसंद आ रही है। तो चलिए हम बात करते हैं नदियों की। तो अगर विश्व के संपूर्ण नदियों की बात की जाए तो इनकी संख्या हजारों में होगी। अगर हम भारत की केवल नदियों की बात करें तो कुल मिला के छोटी बड़ी मिला के भारत में भी लगभग तीन से चार हजार नदियां पाई जाती हैं। अब इतनी सारी नदियां हैं तो हमें सबका अध्ययन नहीं करना, हमें कुछ प्रमुख नदियों के बारे में जान लेना है कि आखिर में वो कहाँ पे हैं, किस देश में है या किस कॉन्टिनेंट यानी कि महाद्वीप में है, उनके बारे में हम थोड़ा-थोड़ा जान लेंगे, जिससे हमें हेल्प हो जाएगी आगे। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे एशिया की नदियों के बारे में। एशिया की नदियों में बात करें तो एशिया में बहुत सारी नदियां हैं, जिनमें जो प्रमुख नदियां हैं उनके बारे में थोड़ा सा हम लोग चर्चा कर लेते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे रूस की दो नदियों के बारे में। रूस में दो नदियां हैं, एक है आमूर और दूसरा है लेना नदी। देखिए, इन सब के बारे में अभी मैं आपको समझा रहा हूँ, बाद में भी मैप के जरिए भी आपको दिखा दूंगा। अब देखिए, मैप में अगर आप लोग देख लेंगे तो उससे फायदा क्या होगा कि हमारा जो दिमाग होता है ये पिक्चर में या वीडियो में ज़्यादा सोचता है। मीन्स कोई अगर आपको कोई अजीब सी आकृति दिखा दी जाए या आकृति दिखा के आपको कोई चीज़ समझा दी जाए तो आप उसको जल्दी, जो हमारा माइंड के कैप्चर करने की क्षमता होती है वो टेक्स्ट के बजाय यानी कि शब्दों के बजाय चित्रों को बहुत ही जल्दी कैच करता है और एक क्लियरिटी बन जाती है हमारे दिमाग में। तो इसीलिए हम पहले पढ़ ले रहे हैं, उसके बाद में मैं आपको मैप के जरिए भी इन नदियों के बारे में बता दूंगा, जिससे आपको ये अच्छे से कंठस्थ हो जाएंगी।
तो सबसे पहले बात कर रहे थे एशिया की नदियों की, तो आमूर और लेना नदी कहाँ पे है? रूस में है। उसके बाद में हम बात करेंगे मेकोंग नदी की। मेकोंग हमारा है चीन में, म्यांमार में, थाईलैंड में, लाओस में और कंबोडिया में। ठीक है, मीन्स मेकोंग नदी जो है ये चाइना से निकलती है, तिब्बत के पठार से निकलती है। उसके बाद में म्यांमार होते हुए, थाईलैंड होते हुए, लाओस होते हुए, फिर कंबोडिया से होते हुए ये जाकर के गिर जाती है प्रशांत महासागर में। ठीक है, फिर दो नदियाँ हैं चीन में और जिनका एक नाम है हुआंगहो या पीली नदी। पीली नदी इसे इसलिए कहते हैं येलो येलो रिवर इसलिए कहते हैं क्योंकि इसका जो पानी होता है वो पीला होता है और ये जहाँ पर जाकर अपने पानी को छोड़ता है महासागर में, वहीं पर स्थित है पीला सागर, उसका रंग भी पीला होता है। तो पीली नदी या हुआंगहो तथा यांग टीसी ये हमारी है चीन की प्रमुख नदियाँ। ठीक है, फिर हम बात करें ब्रह्मपुत्र की, तो ब्रह्मपुत्र भी सांगपो ग्लेस सांगपो नदी से कहा जाता है चीन में। चीन में ब्रह्मपुत्र को कहा जाता है सांगपो। सांगपो का मतलब होता है पवित्र, यानी कि होली। ठीक है, तो ब्रह्मपुत्र नदी को कहा जाता है चीन में सांगपो। ये मानसरोवर के पास में तिब्बत के पठार पर मानसरोवर झील जो है वहां से निकलती है। उसके बाद में ये हमारे अरुणाचल प्रदेश में इंटर करती है भारत में। भारत के बाद में ये आती है बांग्लादेश में, और बांग्लादेश में इंटर करने के बाद में ये फिर मिल जाती है गंगा नदी में, और इस तरह से फिर जाकर बे ऑफ बंगाल यानी कि बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। अभी मैं आपको मैप के जरिए इसको और क्लियर कर दूंगा जिससे आप लोगों को अच्छे से क्लियरिटी हो जाएगी। फिर गंगा, यमुना, कावेरी, इन सब नदियों के बारे में आपको पता ही होगा, ये हमारी कहाँ पे है? भारत में। ठीक है, अफ्रीका महाद्वीप की कुछ नदियों के बारे में बात कर लें तो अफ्रीका में जो नदियां हैं वो है नील, दुनिया की सबसे बड़ी नदी है नील। फिर कांगो, नाइजर और जाम्बेजी, ये है हमारी अफ्रीका की प्रमुख नदियां। उसके बाद में हम लोग बात कर लें अगर उत्तर अमेरिका की नदियों के बारे में, उत्तर अमेरिका यानी कि नॉर्थ अमेरिका में मिसिसिपी, ये हमारे यूएसए यानी कि जो हमारा संयुक्त राज्य अमेरिका उसकी प्रमुख नदी है। हडसन, डेलावेयर और मैकेंजी, ये हमारी उत्तर अमेरिका की नदियां हैं। हम बात करेंगे दक्षिण अमेरिका की, तो दक्षिण अमेरिका की जो नदी है वो है अमेजॉन। अमेजॉन दक्षिण अमेरिका, दक्षिण अमेरिका की सबसे बड़ी नदी है। ठीक है, यूरोप में दो नदियां हैं, एक है वोल्गा, दूसरा है टेम्स। टेम्स बेसिकली इंग्लैंड में बहती है और वोल्गा जो है ये कई देशों से होकर के गुजरती है, बल्दाई के पर्वत से निकलती है, उसके बाद में आकर के कैस्पियन सागर में गिरती है। फिर ऑस्ट्रेलिया की जो प्रमुख नदी है ये है मर्रे डार्लिंग। ऑस्ट्रेलिया की जो प्रमुख नदी है ये है हमारी मरे डार्लिंग। ठीक है, तो ये तो हो गया एक बेसिकली आइडिया आपको नदियों के बारे में, जो प्रमुख नदियां हैं विश्व की उनके बारे में। अब नदियों के बारे में कुछ तथ्य मैं आपको बता देता हूं कि विश्व की जो सबसे लंबी नदी है वो हमारी है नील नदी। विश्व की सबसे नदी लंबी नदी है नील, जो कि कहाँ फ्लो करती है? अफ्रीका में। ठीक है, ये लेक विक्टोरिया से निकलती है, यानी कि विक्टोरिया झील से निकलती है। उसके बाद में ये जाकर के भूमध्य सागर में गिर अपना पानी गिराती है। इसकी लंबाई कुल मिलाकर छह हजार छह सौ नब्बे किलोमीटर है। उसके बाद में हम बात करें अमेजॉन यानी कि दक्षिण अमेरिका की नदी की। अमेजॉन दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी नदी है। अमेजॉन दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी नदी है। इसकी लंबाई है छह हजार दो सौ छियानवे किलोमीटर। लेकिन जल ग्रहण क्षेत्र के हिसाब से इस, इसके आयतन के दृष्टिकोण से ये सबसे बड़ी नदी है। अब आपको थोड़ा सा अजीब लग रहा होगा कि आखिर में ये जल ग्रहण क्षेत्र क्या होता है, तो मैं आपको थोड़ा सा बता दे रहा हूँ। देखिए, कोई रिवर इस तरह से फ्लो करता है, ठीक है। अब ये जो मुख्य नदी होती है इसमें बहुत सारी ऐसे छोटी-छोटी नदियां आकर के इस तरह से इसमें मिलती रहती हैं, ऐसे जैसे इधर से एक नदी फिर इधर से ऐसे आकर के मिलती रहती हैं। तो जो अमेजॉन नदी है, ये जो पूरा रीजन होता है इसे जलग्रहण, किसी नदी का जलग्रहण क्षेत्र कहते हैं। मतलब जितने रीजन में आकर के वो नदियां मिलती हैं उसे उसका जलग्रहण क्षेत्र कहते हैं। तो इस प्रकार से जो अमेजॉन नदी का जलग्रहण क्षेत्र है, मीन्स जो इसमें आके सहायक नदियां मिल रही हैं उनको मिलाकर के वो आयतन के दृष्टिकोण से या क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से वो बहुत ही ज्यादा है, इसीलिए इसे दुनिया की सबसे बड़ी नदी कहते हैं। लेकिन आयतन के दृष्टिकोण से ये सबसे बड़ी नदी है, ठीक है। तो ये तो हो गई बात इसके। अब हम बात कर लेते हैं थोड़ा सा डेल्टा के बारे में। आप लोग जानते होंगे, देखिए जब नदियां, पानी का क्या गुण होता है, पानी का गुण ये होता है कि वो ऊपर से नीचे की तरफ फ्लो करता है, ठीक है। पानी का यह गुण होता है कि वह ऊपर से नीचे की ओर फ्लो करता है। मीन्स अगर किसी पहाड़ी से या किसी ग्लेशियर से अगर नदी निकलती है तो वो धीरे-धीरे आकर के सागर में ही गिरती है। तो जैसे जैसे नदी अपना रास्ता तय करती है तो क्या होता है, वो प्लेन होता जाता है, रास्ता उसका जो है वो प्लेन होता जाता है। तो जो इसकी स्पीड होती है ये कम हो जाती है। और नदी जब अपने साथ पहाड़ों से चलती है तो इसके साथ में बहुत सारे पदार्थों को अपरदित करती रहती है, मीन्स मिट्टियों को, चट्टानों को काटती रहती है। तो वो चट्टानें मिट्टियां इसके साथ में बहती रहती हैं। तो उस बहने के कारण में क्या होता है कि नदी के पानी का भार बढ़ जाता है। मीन्स अगर उसमें ये सब चीज़ें ज़्यादा हो जाएंगी, मिट्टी ज़्यादा होगी, चट्टानें ज़्यादा हो जाएंगी, तो भार बढ़ जाता है। तो नदी क्या करती है, उन सभी अवसादों को जो उसने यहाँ से काट के लाती है उसको ला करके जब इसकी चाल धीमी हो जाती है तो यहाँ पे जहाँ पे गिरती है यहाँ पर इस तरह से ऐसे पूरा फैला देती है, कई भागों में नदी बढ़ जाती है। तो इस तरह से जो रीजन बना देती है उसे हम लोग कहते हैं डेल्टा, ठीक है। तो इस प्रकार से नदी का जल जब किसी सागर या महासागर में गिरता है तो वो डेल्टा बनाती है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि मैप के जरिए मैं आपको बताऊंगा, तो चलिए मैप के जरिए भी मैं आपको बता देता हूं।
सबसे पहले मैं ये आप लोग मैप देखिए। मैप में मैं थोड़ा आपको समझा देता हूँ कि ये जो रीजन है पूरा, इसे यूरेशिया कहा जाता है, मीन्स एशिया और यूरोप दोनों महाद्वीप इसमें है। ये हमारा हुआ, ये हमारा हुआ यूरेशिया, ये हमारा एशिया इधर का है, इधर वाला हुआ यूरोप। ये हमारा है दक्षिण अफ्रीका, ये हमारा है उत्तर अमेरिका, ये हमारा है दक्षिण अमेरिका, इसके अलावा ये हमारा ऑस्ट्रेलिया। ये सब क्या है, हमारे महाद्वीप हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं एशिया की नदियों के बारे में, ठीक है। देखिए मैंने आपको बताया था लेना नदी जो कि बहती है रूस में, ये निकलती है बैकाल की पहाड़ी से। बैकाल की पहाड़ी से निकलने के बाद में ये जाके अटलांटिक ओशियन में गिर जाती है, ठीक है। फिर ओनान और सिल्की से निकलता है हमारा आमूर, ये जाके यहाँ पे गिरता है ओखोत्स्क, यहाँ पे है ओखोत्स्क सागर, ओखोत्स्क सागर यहाँ पे है, थोड़ा लिखने में प्रॉब्लम हो रही है, तो ओखोत्स्क सागर यहाँ पे है, तो उसमें जाकर के गिर जाती है। फिर पीली नदी हमारी निकलती है कुनलुन की पहाड़ी से और जाकर के ये गिरती है कहाँ पे, पीला सागर में, ठीक है। फिर यूरोप की एक प्रमुख नदी वोल्गा के बारे में मैंने बताया था, ये बलदाई की पठार से निकलती है, बलदाई पठार से निकलती है। कहाँ पे, बलदाई की पहाड़ियों से निकलने के बाद में ये लगभग पाँच से छः देशों से ट्रेवल करती है। उसके बाद में ये हमारा है, जो ये रीजन दिख रहे हैं, ये हमारा है कैस्पियन सागर, कैस्पियन सागर में आकर के ये गिरती है। तो ये नदियाँ हो गई। उसके बारे में हम बात करते हैं नील नदी की। नील नदी विक्टोरिया रिवर से, सॉरी विक्टोरिया झील से निकलती है। उसके बाद में ये यहाँ से फ्लो करते हुए ये हमारा मेडिटेरियन सी है, यानी कि भूमध्य सागर, भूमध्य सागर में आकर के अपना जल गिराती है, ठीक है। तो ये हो गई हमारी नील नदी। नील नदी के बारे बात हम बात करते हैं मरे डार्लिंग ऑस्ट्रेलिया। ये हमारा मैंने आपको बताया था ना, ये हमारा है ऑस्ट्रेलिया कॉन्टिनेंट। तो ऑस्ट्रेलिया कॉन्टिनेंट की एक नदी है प्रमुख जो है मरे डार्लिंग, ठीक है। तो इसके बारे में भी आप लोग ध्यान रखिएगा। फिर जो हमारे अगला है ये है टेम्स, रिवर टेम्स। टेम्स नदी भी कहाँ पे फ्लो करती है, इंग्लैंड में, इंग्लैंड में फ्लो करती है। और जो लंदन शहर है वो यहीं पर टेम्स नदी के किनारे पर ही स्थित है। मिसी मिसिसिपी रिवर के बारे में बताया था कि ये ऑस्ट्रेलिया की प्रमुख नदी है, सॉरी अमेरिका की प्रमुख नदी है, जो हमारा संयुक्त राज्य अमेरिका एक देश है उसकी प्रमुख नदी है। तो ये रेड रॉक से निकल करके मिसिसिपी नदी आकर के गिर जाती है कहाँ पे, मैक्सिको की खाड़ी। इसे हम लोग मैक्सिको की खाड़ी कहते हैं, गल्फ ऑफ मैक्सिको, ठीक है। तो ये हो गई हमारी। उसके बाद में हम बात कर लेते हैं अमेजॉन की। ये हमारी हुई Amazon river. Amazon river Lago Vilfero से निकलती है और जा करके अटलांटिक महासागर में गिर जाती है, ठीक है। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा ये सब चीज़ें। अब भारत की नदियों के बारे में हम लोग थोड़ा सा चर्चा कर लेते हैं।
देखिए, ये हमारा भारत है। भारत के बारे में बात करें तो सबसे पहले हम बात करेंगे ब्रह्मपुत्र नदी की। ब्रह्मपुत्र नदी यहाँ पे है मानसरोवर लेक, यहाँ पे है मानसरोवर। मानसरोवर से निकलती है इस तरह से ये, और यहाँ से अरुणाचल प्रदेश से इंटर करती है इंडिया में। उसके बाद में यहाँ से होते हुए फिर ये ये हमारा बांग्लादेश है। बांग्लादेश में इंटर करने के बाद में यहाँ पे आके ये मिल रही है गंगा से, ठीक है। ब्रह्मपुत्र नदी को सांगपो कहते हैं कहाँ पे? चीन में। सांगपो का मतलब क्या होता है? होली यानी कि पवित्र, मीन्स इसे पवित्र नदी माना जाता है। हालाँकि ब्रह्मपुत्र की नदी पर विवाद भी होता रहता है, लेकिन उसके बारे में आप लोग ज़्यादा ना जानिए। जल को लेकर के चीन और भारत में विवाद भी होता रहता है। तो ब्रह्मपुत्र नदी के बारे में ये बात हो गई। उसके बाद में हम बात करें सिंधु नदी की। सिंधु नदी भी यही मानसरोवर के पास से निकलती है, देख रहे हैं मानसरोवर झील के पास से। और इसके बाद में ये हमारे इंटर करती है जम्मू कश्मीर में। जम्मू कश्मीर के बाद में ये जाती है पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर में। ये हमारा रीजन है पीओके, ये ऊपर वाला रीजन पीओके है। पीओके के बाद में ये पाकिस्तान में इंटर कर जाती है। देखिए इंडस वाटर ट्रीटी हुआ था, यानी कि सिंधु जल समझौता हुआ था, सिंधु नदी जल समझौता 1960 में। उसमें ये माना गया था कि सिंधु का जो जल है वो कौन से देश कितना प्रतिशत यूज करेंगे। हालाँकि इस पर अभी भी भारत और पाकिस्तान के बीच भी विवाद होता रहता है, ठीक है। फिर हम बात करते हैं गंगा नदी की। गंगा नदी गंगोत्री ग्लेशियर से निकलती है, उसके बाद में ये आकर के बांग्लादेश में ब्रह्मपुत्र से मिल जाते हैं। गंगा नदी को बांग्लादेश में पद्मा कहते हैं, ठीक है, और ब्रह्मपुत्र को इसमें यहाँ पे जमुना कहते हैं। कंफ्यूज मत होइएगा, यमुना नदी दूसरी है और जमुना नदी दूसरी है, ठीक है। यमुना नदी जब यहाँ से निकलती है तो आकर के गंगा में मिलती है कहाँ पे? इलाहाबाद में। इलाहाबाद में जो हमारा संगम है वहाँ पे गंगा, यमुना और सरस्वती तीन नदियाँ आकर के मिलती हैं। फिर हम बात करते हैं नर्मदा रिवर की। नर्मदा नदी निकलती है अमरकंटक से, सतपुड़ा की पहाड़ियों से, सॉरी विंध्यन की पहाड़ियों से निकल करके ये नर्मदा नदी आकर के गिर जाती है। ये हमारा है अरब की, अरब सागर, अरब सागर में आकर के गिरती है, ठीक। फिर हम बात करें महानदी की, तो महानदी हमारे सतपुड़ा रेंज की सिहावा रेंज से निकलती है और ये आकर के गिरती है वे ऑफ बंगाल यानी कि बंगाल की खाड़ी में। फिर ये हमारा हुआ ताप्ती नदी यानी कि ताप्ती रिवर। ताप्ती नदी भी सतपुड़ा की पहाड़ियों से निकल के आकर के अरब सागर में गिरती है, ठीक है। फिर हम आगे बात कर लेते हैं। तो आगे अगर हम बात करें गोदावरी रिवर की, गोदावरी नदी की, तो गोदावरी जो रिवर है वो ब्रह्मगिरी की पहाड़ियों से निकलती है और आकर के गिरती है कहाँ पे? बे ऑफ बंगाल में, मीन्स बंगाल की खाड़ी में। फिर महाबलेश्वर की पहाड़ियों से निकलती है कृष्णा नदी और ये भी आकर के गिरती है कहाँ पे? बे ऑफ बंगाल में। फिर तला कावेरी से निकलती है हमारी कावेरी नदी और ये भी आके कहाँ गिरती है? बे ऑफ बंगाल में, ठीक है। तो आप लोग चाहें तो इसका पीडीएफ भी मैं आपको दे दूंगा।
पीडीएफ के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगी, वहाँ पे जाके आप लोग पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गई नदियों के बारे में एक बेसिक आइडिया मैंने आपको दे दिया है। तो वीडियो आपको कैसा लगा इसके बारे में कमेंट करके जरूर बताइएगा। अब मैं बात करता हूँ भारत की सबसे बड़ी नदी के बारे में। तो देखिए, वैसे अगर हम बात करें तो ओवरऑल तो ब्रह्मपुत्र नदी गंगा से काफ़ी बड़ी है, लेकिन अगर हम भारत के अंदर बात करें तो भारत के अंदर जो सबसे बड़ी नदी है वो है हमारी गंगा नदी। भारत के अंदर सबसे लंबी नदी है वो हमारी है गंगा नदी। ब्रह्मपुत्र ओवरऑल तो सबसे लंबी नदी है यहाँ पर भारत में जो नदियां बह रही हैं, लेकिन उसमें सबसे लंबी है हमारी गंगा नदी। तो इसके बारे में ध्यान रखिएगा। तो आज की इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। Thank you, thank you very much for the discussion. मिलते हैं अगले वीडियो।